आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
है स्टूडेंट्स, तो आज जो क्वेश्चन मुझे यहाँ पे दे रखा है उस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछ रहा है कि अगर length of the string of a simple pendulum is measured with the metre scale to be 63.5 centimetre, तो हमने एक pendulum की लेंथ जो मेजर की उसकी स्ट्रिंग की, तो एक मीटर स्केल से मेरे पास वो आई 63.5 सेंटीमीटर। तो अगर हमने उसका radius of the bob plus the hook अगर वो हमने मेजर किया एक vernier caliper की वजह से, तो ये मैंने मेजर किया था मीटर स्केल से, ठीक है। और यहाँ पे मैंने vernier caliper एम्प्लॉय किया क्या मेजर करने के लिए, रेडियस ऑफ the Bob और उसके हुक की लेंथ। तो vernier caliper अगर मैंने यहाँ पे यूज़ किया तो मुझे यहाँ पे vernier caliper से वो MEASUREMENT आई 1.55 सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन में से यहाँ पे कह रहा है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा गिवन ऑप्शंस में से। तो पहला ऑप्शन है कि least count of a metre scale is 0.1 centimetre. तो 0.1 सेंटीमीटर अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो 0.1 सेंटीमीटर यानी 1 एम एम होता है, ठीक है। और अगर हम मीटर स्केल यूज़ करते हैं तो हम ये भी जानते हैं कि मीटर स्केल में मेरे पास 1 सेंटीमीटर का जो मेरे पास डिवीजन होता है उसके अंदर 10 डिवीजन्स और होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास ये 1 सेंटीमीटर है और ये 2 सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे मेरे पास 1 2 3 4 ये 5 और 6 7 8 9 और ये 10। तो 1 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर के बीच में ही मेरे पास यहाँ पे 10 डिवीजन्स होते हैं, ठीक है। तो मीटर स्केल जब हम यूज़ करते हैं जनरली तो उसमें ऐसा सेटअप मेरे पास होता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि वन वन सेंटीमीटर के भी यहाँ पे 10 हिस्से किए गए हैं, यानी वन अपॉइंट टेन सेंटीमीटर यहाँ पे लीस्ट काउंट है जो कि 0.1 सेंटीमीटर के इक्वल हो गई, ठीक है। तो ऑप्शन ए तो मुझे यहाँ पे ट्रू दे रखा है, यानी कि सही ऑप्शन है। बात करूँ ऑप्शन बी की, तो ऑप्शन बी में दे रखा है कि least count of vernier caliper मेरे पास होती है 0.01 सेंटीमीटर, यानी कि 0.1 एम एम। तो ये मेरे पास बिल्कुल सही है, क्योंकि vernier caliper में जैसे ये मैंने सेंटीमीटर के लिए बात की, वहाँ पे एक एम एम के भी 10 हिस्से हो जाते हैं, ठीक है। तो vernier caliper में मेरे पास point one one M M मेरे पास लीस्ट काउंट होती है, तो मेरे पास स्टेटमेंट बी भी ट्रू स्टेटमेंट है। बात करूँ मैं स्टेटमेंट सी की, तो effective length of the pendulum, तो मुझे इसको और इसको जब ऐड करूँगा, यानी जो बॉब का रेडियस और स्ट्रिंग की लेंथ को जब मैं ऐड करता हूँ तो जो लेंथ मुझे मिलती है वही मेरी इफेक्टिव लेंथ होती है। तो यहाँ पे इफेक्टिव लेंथ अगर मैं निकालूँ तो मुझे कितनी मिल जाएगी, मेरे पास ये आ रही है यहाँ पे 65.05 सेंटीमीटर, इन दोनों वैल्यूज़ को ऐड करके। लेकिन मैं यहाँ पे सिग्निफिकेंट फिगर्स को ध्यान में रखूँगा, क्योंकि मेरे पास मेजर, मेजर वैल्यूज जो होती है उनको हमेशा सिग्निफिकेंट फिगर्स के हिसाब से ही ऐड या सब्ट्रैक्ट करना चाहिए। तो यहाँ पे मैं क्या देख रहा हूँ, यहाँ पे मेरे पास इसमें 3 सिग्निफिकेंट फिगर है, और इसमें भी मेरे पास तीन सिग्निफिकेंट फिगर हैं। तो मेरे आंसर में भी कितने सिग्निफिकेंट होने चाहिए? तीन। तो इस आंसर को मैं राउंड ऑफ यहाँ पे करना चाहूँगा तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स तक। तो अभी इसमें चार हैं, तो मुझे राउंड ऑफ करना है, तो ज़ीरो मेरा यहाँ पे राउंड होगा, लेकिन ज़ीरो के बाद यहाँ पे फाइव दे रखा है, और जहाँ पे मेरे को ज़ीरो यहाँ पे दिया होता है तो ज़ीरो को मैं राउंड नहीं करता हूँ, क्योंकि इवन नंबर्स और ज़ीरो को हम फाइव जब मेरे पास on the right hand side होता है ज़ीरो या किसी भी इवन नंबर के, तो इसको हम राउंड नहीं करते हैं, हम सिर्फ ऑड नंबर के लिए राउंड करते हैं। तो ये मेरे पास फाइनल वैल्यू आ जाएगी sixty five point zero centimetre. तो sixty five point zero centimetre मेरे पास यहाँ पे होगी measured length of the pendulum. तो ऑप्शन सी भी मेरे पास सही हो गया, और ऑप्शन सी सही होने के साथ साथ ऑप्शन डी यहाँ पे मेरे पास रॉन्ग हो गया। और हमें क्वेश्चन में क्या चूज करना था? इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे कौन सा है? ऑप्शन डी यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का मेरे पास फाइनल आंसर हो जाएगा यहाँ पे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।